अब छोड़िये भाई ब्यक्ति का नाम मर लीजिए जिसका नाम लिये हैं उसका तो एक फैसन हो गया है अब देखे ये कोई बाववली हैं बिहार के अंदर एक बाववली हैं कोई बिहार के अंदर जो हर विशेपर बोलते हैं अब उन्होंने बोला अफसी गोटी मागने लगी है तो आज दीपावली का दिन है मैं सरकार से अगरा करता हूं कि चाहे कोई बाववली हो है कोई धर्म ग्रू हो चाहे कोई नेता हो या किसी जात का लीडर हो या किसी मज़ाब का लीडर हो देश के खिलाब जिसके बक्तब से समाज में नफरत खेलती हो जिसके बक्तब से जातियों में दोईस पैदा होता हो जिसके बक्तब से दो समपरदायों में दूरी पैदा होती है यानि देश और समाज में जो बिग्रह पैदा करने वाले बक्तब हैं आईसे लोगों को सरकार को सुरच्छन नहीं दें जाईए क्योंकि एक फैसन हो गया है किसी बड़े आदमी का नाम लो बड़े आदमी को गाली दो किसी अंतराष्ट्री क्रिमिनल को गाली दो किसी मजहब को गाली दो किसी जाद को गाली दो और सरकारी सुरच्छा लेकर घूमो हमारी बहुत दिनों से ये मांग है और आज भी मांग है यगर हम किसी समाज की निंदा करते हैं किसी मजहब की निंदा करते हैं तो हम ब्यक्तिगत का इपसिटी में करते हैं, तो हमको सुरच्छा नहीं मिलनी चाहिए, ये कानून होना चाहिए, क्योंकि एक फैसन हो गया है, ये बयान देख रहे हैं, ये सुरच्छा मागो, अब बहुत बड़े बाव बली हैं, तीन-चार कोईटल का वजन है उनका, अब इनाम घोचित करेंगे, कि हम किसी का सर काटने का ये करोन देंगे, डेड़ करोन देंगे, दस करोन देंगे, पांच करोन देंगे, दूसरे दी सुरच्छा मांगेगे, आप कौन होते हैं, इनाम घोचित करने वाले, किसी के खिलाब भी इनाम घोचित करने वाले, आप कौन होते किसी का सब माइच का लाओंगा हुआ है कौन आप है अब है अगर दिया है तुझे लो एगा देखिये मेरा व्यक्ति से नहीं है मैं देश के हर उस व्यक्ति की बात करता हूं जो गिशी समाज के खिलाब किसी जाद के खिलाब अपने देश के खिलाब जो टिपड़ी करता है गलट टिपड़ी करता है उसको सीधा कानून होना चाहिए कि उनको जीवन में कभी सरकारी सुरच्चा ना मिले अलबानिया में भारत में पतक जीते हैं क्या लगता है कि कुष्टी की दिशा भारत में किस्तर जा रही है और अब सवाल यह उठा है कि इंदिनेश का अब आप्चन भी आ गया तेखिए आप उसका नाम क्यों लेते हैं उससे अच्छा रिकार तो साची मलिक का है पलंपी का मेंडल है कई बच्चों का है पूजा धाना का है वर्ड में मेंडल है लेकिन आज भारत किसी एक खिलाडी कुष्टी का खेल किसी एक खिलाडी तक सीमित नहीं रह गया है आज दुनिया के जो चार पांच बहतरिन देश है उसमें से भारत एक है और क्यों लगा हुआ है क्यों लगा हुआ है यह नहीं कि क्यों सीनियर में मेडल आता है सीनियर में मेडल आता है जूनियर में मेडल आता है 23 में मेडल आता है कईड़ट में मेडल आता है अंडर 15 में मेडल आता है आज भारत जो है कुस्ति का हब बन चुका है लेकिन सरकार ने भी दुनिया के अंदर दो ही देशां ऐसे जो खेल पर पैसा खर्च करते हैं पूरा एक है यूएस अमेरिका और एक है भारत दो देश जितना पैसा खेल पर खर्च करते हैं या खिलाडियों को सुग्दा देते हैं इतना कोई भी देश सुग्दा नहीं देता है ये नोट कर लीजिए दो देश के वाल हैं दुनिया में जिनकी पूरी टीम जाती है हर खेल में पूरी टीम जाती है मेडल मिले या ना मिले कि प्हरूद एम ठ के साहब टीम जाया ह्किन कुछ मेल भी या भी कि भी Sophia टीम है